नमस्कार दोस्तों, Mechanical Gyaan यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम इस छोटी सी वीडियो में जानेंगे कि centrifugal pump के कौन से मेन पार्ट्स होते हैं। What are the main parts of centrifugal pump. दोस्तों काफी बार ये क्वेश्चन Google पे सर्च किया गया है और इंटरव्यू में भी इस क्वेश्चन को पूछ लिया जाता है। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। हंड्रेड लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों पहला पार्ट है शाफ्ट। पंप की जो शाफ्ट होती है वो पंप के बिल्कुल सेंटर से होके गुजरती है और जितने भी रोटेटिंग पार्ट्स होते हैं वो इसी शाफ्ट के ऊपर माउंट किए जाते हैं और शाफ्ट जो होती है इन रोटेटिंग पार्ट्स को घुमाने का काम करती है। नंबर सेकंड है impeller. Impeller जो होता है वो पंप के शाफ्ट के एक एंड पे उसको लगाया जाता है और ये शाफ्ट के साथ ही रोटेट करता है, यानी ये एक रोटेट होने वाला पार्ट है। और impeller क्या करता है, केसिंग के अंदर जो फ्लूइड होता है उसकी वेलोसिटी और प्रेशर दोनों को बढ़ाने का काम करता है और उस फ्लूइड को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाता है। नंबर थर्ड है केसिंग। केसिंग जो है वो centrifugal pump का एक एक्सटर्नल पार्ट है और ये बिल्कुल एयर टाइट होता है और यहां पे impeller रोटेट करता है। केसिंग में जो फ्लूइड होता है वो सक्शन लाइन के थ्रू एंटर करता है और impeller फ्लूइड के प्रेशर और वेलोसिटी दोनों को इंक्रीज करके डिस्चार्ज लाइन से बाहर निकाल देता है। नंबर फोर्थ है mechanical seal. Mechanical seal centrifugal pump में सीलिंग का काम करती है, यानी जो केसिंग में फ्लूइड होता है वो शाफ्ट के रास्ते बाहर ना निकले तो mechanical seal क्या करती है, उस फ्लूइड को सील करने का काम करती है। नंबर फिफ्थ है bearing. Bearing जो होते हैं वो शाफ्ट के नॉन ड्राइव एंड और ड्राइव एंड दोनों पे लगाए जाते हैं और ये शाफ्ट को सपोर्ट करने का काम करते हैं और जो उसका रोटेटिंग ऑपरेशन है उसको स्मूथ बनाते हैं। नंबर सिक्स है ऑयल सील। ऑयल सील जो होती है वो bearinghousing में दोनों एंड पे लगाई जाती है और bearinghousing में जो लुब्रिकेशन होता है यानी जो ऑयल होता है ये उसको सील करने का काम करती है, यानी ऑयल को bearinghousing से बाहर नहीं जाने देती। नंबर सेवंथ है stuffingbox. Stuffingbox जो होता है ये ग्लैंड हाउसिंग या फिर इसको हम mechanical seal हाउसिंग भी बोलते हैं, यानी mechanical seal या फिर ग्लैंड पैकिंग को इसी stuffingbox में लगाया जाता है। नंबर एट पे है वियरिंग। वियरिंग का यूज केसिंग और impeller के बीच में क्लियरेंस को मेंटेन करने के लिए किया जाता है। वियरिंग जो होता है वो केसिंग को वियर आउट होने से भी प्रोटेक्ट करता है। नंबर नाइन्थ है bearinghousing. जैसे कि इसके नाम से ही कंफर्म है, bearinghousing में दोनों बियरिंग को हाउस किया जाता है, यानी दोनों बियरिंग को लगाया जाता है और जो बियरिंग को लुब्रिकेट करने वाला ऑयल होता है वो भी bearinghousing में ही होता है। नंबर टेंथ है पंप की मोटर और पंप और मोटर के बीच में लगी हुई कपलिंग, जो एक शाफ्ट से दूसरी शाफ्ट तक पावर को ट्रांसमिट करने का काम करती है। तो गाइज आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.